हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Dineshwar Maharaj आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, कहा जाता है कि दुर्गा माता का नाम लेने मात्र से आपके दुखों को उसी समय से काटना स्टार्ट कर देती है। जिस प्रकार दुर्गा माता का रूप है और जिस प्रकार उनका कार्य है वो सारा ब्रह्मांड जानता है। ब्रह्मा, विष्णु, महेश जो हमारे परमपिता है, ये सब जानते हैं, सारे देवगण जानते हैं। दुर्गा माता जिसके ऊपर प्रसन्न हो गई उसका बेड़ा पार हो गया। दुर्गा माता जल्दी प्रसन्न नहीं होती है, ये भी आप ध्यान में रखें। दुर्गा माता जल्दी प्रसन्न नहीं होती है। प्रसन्न हो गई तो आपके लाइफ में जो दुख है, तकलीफ है, उसे वो काट देती है। अब दुर्गा माता के मंत्रों का जो साधना मैं देने वाला हूं उसे आप गौर से सुने। अगर आपने सच्चे दिल से कर लिया, विधि पूर्वक कर लिया, तो आप दुर्गा माता को हासिल कर पाएंगे, उनके दर्शन कर पाएंगे। आपकी दृष्टि को भी वो खोल के रख देगी। जो कार्य करते हैं, जैसे आप मुझे पकड़ लो, देश विदेश पूरे वर्ल्ड के अंदर, इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर माता रानी को आवाहन करता हूं और माता रानी वहां पे पहुंच जाती है। और माता रानी के नौ रूप है, नौ रूपों में से कोई ना कोई रूप वहां पे पहुंच जाती है और उसके ऊपर लगा हुआ तंत्र भी काट देती है। जैसे दुर्गा माता को आपने सिद्ध कर लिया तो भैरव जी, हनुमान जी आप सबको फ्री मिल जाएंगे। उनको सिद्ध करने की जरूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है। अब मंत्र किस प्रकार से है, कैसे करना है, आप ध्यान में रखो। मंत्र है ओम श्री दुर्गा दुर्गाय हूं फट। क्या है? ओम श्री दुर्गा दुर्गाय हूं फट। इस मंत्र को तीन लाख पच्चीस हजार से जप करना है। माला जो होगा वो स्फटिक की माला होगा, ध्यान में रखना। और जो मैंने नियम बताया है, जो प्राणायाम का जो विधि बताया है, उस वीडियो को हर एक वीडियो में लगाया जाएगा ताकि आप सब उसको देख के उसे फॉलो कर सकते हैं, साधना में सफल हो सकते हैं। ठीक। ओम श्री दुर्गा दुर्गाय हूं फट, यह मंत्र है। तीन लाख पच्चीस हजार से साधना संपूर्ण होगा और ये साधना आपका इकतालीस दिन का है। इकतालीस दिन में साधना आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। दूसरी बात, आपका जो आसन होगा वो लाल कलर का होगा। आपके आंखों के सामने मां दुर्गा का एक फोटो होगा और वहां पे एक दीप जलाना है जिसे आप कंटिन्यू जलाते रहेंगे। उसे अगर आप समझ लो कि अगर अखंड ज्योत जैसा जलाना चाहते हैं तो अति उत्तम है। अखंड ज्योत जलेगा तो माता आपके इर्द गिर्द में हमेशा एहसास दिलाएगी कि मां आपके पास है, ठीक है। आपका आसन होगा लाल कलर, दिशा होगा पूर्व की तरफ, ठीक है, दिशा पूर्व की तरफ होगा। और ऐसा साधना करना है आपको, साधना करने हेतु जब माता आपको दर्शन देगी तो ये समझ लेना कि आपके दुखों का अंत हो गया है, माँ का आना हो गया है। और आप देश विदेश में अगर मेरे जैसा कार्य करना चाहते हैं तो ऐसा कार्य कर सकते हैं। जब माता दर्शन देगी तो आपको समझ में आ जाएगा, खूबसूरत रूप में दर्शन देगी माता, एक प्यारी सी माता जिसको आप देखेंगे और देखते ही रह जाएंगे, इतनी प्यारी माता है। ठीक है, इकतालीस दिन का अनुष्ठान है, इकतालीस दिन में आपको ये अनुष्ठान पूरा करना है। हालांकि जो तीन लाख पच्चीस हजार मंत्रों का जो जप है वो चालीस दिन में पूरा होना चाहिए। जो है ग्यारह हजार मंत्रों से आपको हवन करना है। ओम श्री दुर्गा दुर्गाय हम्म फट, आपकी वाइफ होगा, आपका बच्चा होगा, स्वाहा बोल के वो आहुति अर्पण करेगा। ठीक है, हवन का जो सामग्री है वो नॉर्मल है, ऐसा नहीं है कि हवन के लिए कुछ अलग आपको लेना पड़ेगा। हाँ, इतना ध्यान में रखना, जब हवन होगा तो नौ प्रकार की जो मिठाइयां होती हैं उनके सामने रखकर भोग लगाएंगे। और जब शुरू में जब आप साधना करने बैठेंगे, धूप दीप जलाते रहेंगे ताकि सुगंध फैली रहे चारों तरफ। उनको भोग लगाएं, एक मिठाई का भोग लगा के, एक मिठाई का भोग लगाकर धूप बत्ती जलाकर उनको तिलक करके, और आप अपने आप को भी तिलक करना, बिना तिलक का कोई साधना नहीं करना। ठीक है, ऐसा करके आप अपना साधना करें और सफल हो जाएंगे, माता रानी आपको प्राप्त हो जाएंगे। ठीक है, जय माता दी, जय भैरव। जप से पहले आपको ओम ह्रीम ओम का एक बार माला जप करना है। इससे क्या होता है, अनुष्ठान का जो जगह होता है उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं आता, शरीर स्वस्थ रहता है, शुद्धिकरण हो जाता है इससे। ठीक है, जब आप जप करने बैठते हैं तो एक माला ओम गण गण पतये नमः, ओम गण गण पतये नमः का आपको जप करना है। इससे पहले क्या होगा कि जब ये जप करेंगे तो आपके, आपके रास्ते में जो विघ्न बाधा आता है, जो उत्पन्न होता है, जो जप करने में माइंड नहीं लगता है या जप में किसी ना किसी प्रकार का दिक्कत आता है, तो गणेश जी उसे दूर कर लेंगे। जप करने से पूर्व माला को प्रणाम करें। माला मंत्र जो मैं बता रहा हूं उसे इक्कीस बार माला को देखते हुए मंत्र का नाम लेंगे। ओम ऐं श्री अक्षमालाय नमः, ओम ऐं श्री अक्षमालाय नमः। इस तरीके से माला को हाथ जोड़कर प्रणाम करेंगे कि हे माला राज, मैं साधना करने जा रहा हूँ, कृपया करके जो हमारी काउंटिंग होती है, जो गिनती होती है पवित्रता के हिसाब से आप उसे उसको उसका लाभ दिलाएं, ताकि मैं किसी भी तरीके से भूल ना पाऊं और आपके दया दृष्टि से मेरे हर एक माले के मोतियों का हो चाहे रुद्राक्ष का हो, एक एक मंत्रों से वो पास हो जाए। ठीक है, ये सब आपको करना है। ये कर लिए तो आप समझ जाना साधना में बिल्कुल पास हो जाएंगे। अगर ये नहीं कर पाए तो फिर कुछ नहीं होगा। बाकी का वीडियो आप सबको मिल जाएगा।
एक जरूरी सूचना साधना करने वाले साधक के लिए, जब से पहले प्राणायाम करें जो वीडियो में बताया गया है, और आप सब ब्रह्मचर्य का पालन करें, मौन धारण करें। साधना शुरू करने के शुभ दिन कौन सा दिन है, कौन सा वार है, उसे आप जान लें। साधना आप शुरू कर सकते हैं सोमवार, बुधवार, गुरुवार, रविवार, ये चार दिन शुभ होते हैं। शुभ तिथि क्या होता है इसको भी आपको जानना जरूरी है। जिस तरीके से आप साधना स्टार्ट करेंगे, जिस समय से स्टार्ट करेंगे, चाहे संडे, बुधवार, गुरुवार, रविवार, तो उस दिन का तिथि देख लेना है, जिसे बोलते हैं शुभ तिथि। दूज, तीज, पंचमी, सप्तमी, दशमी, त्रयोदशी और त्रयोदशी, ये शुभ तिथि है। खाने के अंदर आपको सेवन करना है खिचड़ी, खीर, फल, दूध का सेवन करना। ध्यान में रहे, लहसुन, प्याज, गरम मसालेदार भाजी नहीं खाना है आपको, ये आप ध्यान में रखें। हो सके तो रात्रि के समय में दूध का ही सेवन करें, एक टाइम खाना बंद करें, ठीक है। सुबह में आप खा सकते हैं तो खाइए, दोपहर में फल वगैरह ले सकते हैं तो ले सकते हैं, शाम के वक्त दूध पिए और फिर साधना में ध्यान दें। इससे क्या होगा, आपके शरीर में सुस्ती नहीं होगा, ना तो उसके अंदर जमाई आएगा, आप अपने मंत्रों में ध्यान देंगे। तीसरी बात मैं बताना चाहूंगा कि जो साधना का समय होता है, सुबह पांच पंद्रह से स्टार्ट करना है माला जप करना, सात तीस तक चलेगा। दोपहर बारह बज के पंद्रह मिनट से स्टार्ट करना है, एक पैंतालीस तक चलेगा। शाम को छह बज के पंद्रह मिनट से आपको साधना स्टार्ट करना है, जो साढ़े सात बजे तक चलेगा। रात्रि के ग्यारह तीस से साधना स्टार्ट करना है और एक पैंतालीस तक जप समाप्त होगा। ये ध्यान में रखना, बार बार मैं नहीं बोलूंगा, प्लीज इसको आप रीड करना, ठीक है। और एक बात आप हमेशा ध्यान रखना, जिस मंत्र को आप जप करोगे उस वीडियो के अंदर आपको बता दिया जाएगा कि इस मंत्र को किस माले में जप करना है। साधना के वक्त आपके पास जो है आसन, वो लाल, पीला, व्हाइट या किसी भी प्रकार का आसन हो, लेकिन वो आसन कंबल का होना चाहिए। आपको फैमिली से दूर रहना है। हालांकि आप घर में रहकर अगर साधना करना चाहते हैं तो फैमिली के हाथों का सेवन नहीं करना है। आप स्वयं अपना खिचड़ी, अपना खीर, अपना फल खुद अपना काम करेंगे। और एक बात इसमें है कि अगर आप फल का सेवन करते हैं, दूध का सेवन करते हैं, आपकी फैमिली लाके रख देती है, उसे अपने हाथों से गर्म करें, खिचड़ी भी अपने हाथों से बनाएं, जो भी सेवन करना चाहते हैं वो अपने हाथों से ही करें और फैमिली से दूर रहना है। आपको कंबल बिछा कर उसके ऊपर सोना है, तकिया आपके सर के नीचे बिल्कुल नहीं रहेगा, ये ध्यान में रखना। इन सबको पालन करें, उसके हिसाब से जप और अनुष्ठान पूरी होगी। नमस्कार।